आपके व्रत की मेन्यू की लिस्ट में आज मैं ऐड करूँगी एक और ज़बरदस्त रेसिपी। स्वागत है दोस्तों आपका अपने चैनल SG Foodworld में। मेरी कोशिश सिर्फ इतनी है, खाने में लाए जान और बनाए अपनी अलग पहचान। इसी मोटो के साथ मैं लाई हूँ आपके सामने एक और रेसिपी जिसका नाम है vrat ke chawal. Samak ke chawal बनाना बहुत ही आसान रेसिपी है, जिसको बहुत ज़्यादा भूख लगती है व्रत में वो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। इजी के साथ साथ बहुत ही टेस्टी डिलीशियस रेसिपी है। तो आइए शुरू करते हैं बनाना samak ke chawal. इसे बनाने के लिए आपको चाहिए एक तिहाई cup samak ke chawal. अगर आपके पास कप की मेजरमेंट नहीं है तो कोई भी कटोरी का नाप ले सकते हैं। इसे अच्छे से वॉश कर लें और वॉश करने के बाद इसमें डबल पानी डाल दीजिए, जितना आपने मेजरमेंट लिया है उससे दो गुना पानी। सामक के चावलों को कम से कम 15 से 20 मिनट भिगो के रखना है। चावलों को एक साइड में रख देंगे, जब तक ये भीगते हैं हम बाकी तैयारी कर लेते हैं। एक छोटा आलू लेंगे और उसे अच्छे से Peel करके धो के कटिंग कर लेंगे, जैसे मैं आपको इस वीडियो में दिखा रही हूँ। आप इसे किसी भी साइज शेप में कट कर सकते हैं। मैंने इसे फ्रेंच फ्राइज की शेप में कट किया है, पतला लंबा। अब एक cooker लेंगे और उसमें वन टेबलस्पून ghee ऐड करेंगे। साथ ही साथ ऐड करेंगे एक चौथाई टीस्पून जीरा। अच्छे से saute कर लेंगे। फ्लेम को मीडियम टू लो रखेंगे। साथ ही साथ मैं इसमें डाल दूंगी चॉप की हुई green chilli और potato जो हमने कट किए हुए थे। Green chilli को इस समय मैंने इसलिए ऐड किया है क्योंकि इससे तीखापन इसका थोड़ा सा कम हो जाता है, पर फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अच्छे से saute कर लेंगे। बस 2-3 मिनट अच्छे से saute करने के बाद इसमें मैं ऐड कर दूंगी जो चावल हमने भिगो के रखे थे वो भी भीग चुके हैं। इसमें ऐड करके हल्के हाथ से हिला के मिक्स कर लूँगी। अब इसमें मैं ऐड करूँगी मसाले। ज़्यादा कोई मसाले नहीं डलते, व्रत के हिसाब से डलेंगे इसमें। पौना चम्मच डलेगा यहाँ पे नमक, सेंधा नमक लेना है यहाँ पे। एक चौथाई टीस्पून kali mirch, एक चौथाई टीस्पून रेड चिली पाउडर। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तीखा जिसको ज़्यादा पसंद है वो अपने हिसाब से मिर्च को कम ज़्यादा कर सकता है। सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएं, हल्के हाथ से हिलाना है, याद रखिए। बस cooker बंद कर देंगे और दो whistle लगवाएंगे हाई फ्लेम पर। ध्यान रखिएगा, बस दो whistle हाई फ्लेम पर। और तैयार है हमारे व्रत में खाए जाने samak ke chawal, आसानी से बन जाने वाले और मुंह में घुल जाने वाले। इम्यून सिस्टम को बहुत स्ट्रॉन्ग करते हैं ये samak ke chawal। फाइबर प्रोटीन से भरपूर हैं। डायबिटीज़ पेशेंट के लिए तो बहुत ही फ़ायदेमंद हैं। कोलेस्ट्रॉल को कम करने में भी ये बहुत मददगार होते हैं। सामक के चावलों के बहुत फ़ायदे हैं, तो इसे बनाएं और सह परिवार खाएं। अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो मेरे साथ अपने सजेशंस एंड कमेंट ज़रूर शेयर कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ भी इस रेसिपी को ज़रूर शेयर कीजिएगा।
मिलूंगी अगली बार ऐसी ही और बढ़िया बढ़िया recipes के साथ। तब तक के लिए good bye, take care. Don't forget to like, share and subscribe.